नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर। आज मैंने अपने aglaonema के प्लांट्स पर कुछ काम किए हैं। अभी मेरा देखिए एक प्लांट ऐसे पॉलीथीन में ही है, अभी इसको भी मुझे अनकवर करना है। तो अभी आज जनवरी की 31 तारीख है और कल से फरवरी का महीना शुरू हो जाएगा और ऐसे में अब कुछ ज़रूरी चीज़ें हमें aglaonema के साथ कर लेनी चाहिए। अभी मैं रिपोर्टिंग वगैरह के लिए तो नहीं कहूँगा, लेकिन जो बेसिक चीज़ें मैंने की है वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ और आशा करूँगा कि आप लोग भी उस प्रोसीजर को फॉलो करेंगे। सबसे पहला तो मैंने काम ये किया कि इनको मैंने बहुत मैसिव ग्रुप में रखा हुआ था, मतलब ऐसे सटा सटा के बिल्कुल रख दिया था कि जिससे जो ठंडी हवाएं हों सर्दियों की, वो अगर इनको लगती भी हैं तो ज़्यादा ना लगे। ग्रुप में होने की वजह से कुछ गर्माहट इनके आसपास बनी रहे। तो मैंने इनको थोड़ा दूर दूर किया। अभी यहाँ बहुत सारे नीचे भी रखे हुए हैं, इनको नीचे क्यों रखा है वो भी बताऊंगा आप लोगों से। तो मतलब सबसे पहले तो मैंने इनका सेपरेशन किया, इनको थोड़ा दूर दूर कर लिया। दूसरा काम जो मैंने किया, सर्दियाँ थीं तो सर्दियों में aglaonema के कुछ प्लांट्स, जैसे ये तीन प्लांट मेरे जो थोड़े बड़े साइज के हैं, इनकी हाइट लगभग दो फीट की हो चुकी है, काफ़ी बड़े-बड़े हैं, पॉट के हिसाब से इनकी साइज काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। इनके अंदर कुछ पत्ते येलो हुए थे और उसके बाद मैंने पिंक वैलेंटाइन में इसमें इसके अंदर भी कुछ पत्ते येलो हुए थे, तो मैंने कुछ-कुछ पत्ते इनके अंदर से काट कर निकाल दिए। पुराने पत्तों की लाइफ साइकिल जो होती है वो जब कंप्लीट हो जाती है और जैसे ही डोरमेंसी का पीरियड आता है, वो सबसे ज़्यादा आसान टारगेट होते हैं सर्दियों के, मतलब उनका पीला होना सबसे पहले शुरू हो जाता है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, अगर ऊपर के पत्ते आपके येलो नहीं हो रहे हैं, सिर्फ नीचे के पत्ते अगर येलो हुए हैं, तो वो जान लीजिए कि उनकी लाइफ साइकिल पूरी हो गई थी और वो जाने वाले थे। मैंने सारे aglaonema से कहीं एक पत्ता किसी में निकला, किसी में दो निकला, किसी में ज़्यादा निकले, मैंने सारे aglaonema से इस तरीके से छाट छाट कर इतने पत्ते निकाल दिए। तो ये पहला काम मैंने छटाई का कर लिया, मतलब कटाई छटाई जो मैंने की ये कर लिया। अभी ये काम मुझे अपने पोथोज में करना है सारे। तीसरा काम मैंने क्या किया, तीसरा काम मैंने किया कि इनके पत्तों को सबसे पहले साफ पानी से धुल दिया। यहाँ पर देखिए सारे पत्ते मेरे धुले हुए हैं, कुछ पौधे मैंने बाहर भी रखे हैं, वो दिखाता हूँ। ये पॉलीथीन्स इनकी जो हैं, इनको अनकवर जो किया है ये यहाँ पर। तो मैंने इनके पत्तों की सबसे पहले तो धुलाई कर दी साफ़ पानी से, और उसके बाद मैंने इनको, इनके ऊपर फंजीसाइड का छिड़काव किया। फंजीसाइड का छिड़काव करने से होगा क्या कि जो फंगस वगैरह थोड़े बहुत इनके पत्तों पर या फिर कहीं पर कुछ फफूंद पनप रही होंगी तो वो ख़त्म हो जाएंगी। तो फंजीसाइड का छिड़काव भी बहुत ज़रूरी है इस टाइम पर। मैंने दूसरा काम, मतलब तीसरा काम जो किया वो फंजीसाइड का छिड़काव किया। चौथा काम क्या किया? चौथा काम मैंने ये किया कि मैंने बहुत सारे aglaonema plant कवर करके रखे हुए थे पॉली में। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ये मैंने एक ऑलरेडी कवर किया हुआ है। तो इन सब को अनकवर करने का टाइम आ गया है। ये नीचे से मुझे लगता है मैंने रबड़ लगा रखा है, हाँ। तो अनकवर करने से होगा क्या कि अब इनको थोड़ी बहुत धूप भी मिलती रहेगी, और अब वातावरण में इतनी तो गर्माहट आ गई है कि ये आसानी के साथ सरवाइव कर सकते हैं। ये देखिए, इसको भी अनकवर कर दिया। ये aglaonema डोरा कैमरन वैरायटी है। इसे मैंने होमली प्लांट्स करके एक पेज था वहाँ से लिया था। इसके पत्ते पता नहीं क्यों नीचे लटके हुए निकल के आ रहे हैं, हालांकि एक न्यू लीफ आ रही है और अब इनकी ग्रो इनका ग्रोइंग पीरियड शुरू होने वाला है, तो ये ग्रोथ भी करेंगे। तो सबसे पहला काम तो पत्तों की धुलाई कर दिया है, तो धूप में रखते हैं। और अभी जितना ये धूप में रखे हुए हैं इनके ऊपर मैंने किसी भी तरीके के फंजीसाइड का छिड़काव नहीं किया है, तो फंजीसाइड का छिड़काव भी करेंगे। और ये पॉली जो निकली हुई हैं इनको भी मैंने ऐसे धूप में फेंक दिया इधर उधर कि ये सूख जाएं। उसके बाद मैं इनको इकट्ठा करके जो है एक जगह पे रखूँगा, ये नेक्स्ट सीज़न में भी काम आएंगी। अब कवर नहीं करूँगा, अभी ऐसे खुला रहेगा, क्योंकि अब हल्की हल्की गर्माहट हो गई है इन्वायरमेंट में, तो सुबह के समय तो ख़ास तौर पर इतनी ज़्यादा सर्दियाँ नहीं हो रही हैं। देखूँगा अगर फिर से मैं सीवर मतलब ज़्यादा कोल्ड देखूँगा कि बहुत ज़्यादा सर्दियाँ पड़ रही हैं तो फिर से कवर करूँगा, लेकिन अभी मुझे ऐसे नहीं लग रहा है कि हाँ इनको कवर करना चाहिए, तो अभी अनकवर कर रखा है। तो मतलब चौथा काम मैंने इनको किया कि इनके ऊपर साफ़ पानी का छिड़काव किया जिससे इनके पत्ते वगैरह साफ़ हो जाएं। और पांचवा काम मैंने फंजीसाइड का छिड़काव किया। और छठा काम जो मैंने किया वो आ, इनके जो प-, मेरे पौधे पॉली कवर में रखे हुए थे उनको निकाल कर मैंने धूप के अंदर रख दिया। और सातवां और लास्ट काम जो है वो कटिंग्स के साथ करना है। आ, मैंने कुछ कटिंग्स भी aglaonema की लगाई हुई हैं, यहाँ पर देखिए ये लगी हुई है। और अब इनके अंदर ग्रोथ धीरे-धीरे करके आएगी। अभी तो देखिए बिल्कुल ग्रोथ नहीं है, कोई रूटिंग का नामो निशान नहीं हुआ है। ये देखिए, तो अब कटिंग्स को भी अनकवर करना होगा। अब 10 से 15 दिन के अंदर इनके अंदर रूटिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी कटिंग्स वगैरह अगर आपने कवर कर रखी हो तो इसको भी अनकवर कर सकते हैं। हालांकि अगर कवर करके रखेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तब भी इनके अंदर ग्रोथ आ जाएगी।
तो ये सात काम मैंने किए। अपनी कटिंग्स वगैरह को भी थोड़ा एक्सपोज पर एक्सपोजर पर डाल दिया कि थोड़ी बहुत धूप भी मिल जाए, इनको भी मैंने निकाल कर धूप में रख दिया था। आप भी चाहें तो इनमें से कुछ प्रोसीजर अगर आपने फॉलो कर लिए हैं तो कोई बात नहीं, नहीं किए हो तो आप फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.